Hi winners, I hope you all are well this side, Rajiv Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, Crypto का रास्ता. Winners, वीडियो सुनिए और आप खुद से अनालिसिस कीजिए. Terra Classic पर लगातार अपडेट आप लोगों को Crypto Marg YouTube चानल पर मिल रहे हैं और उसका सबसे बड़ा रीजन है, Terra Classic कभी भी एक प्रॉपर बुलिश बन सकता है. और कोई छोटा मोटा बुलिश नहीं बनेगा, Terra Classic, Terra Luna Foundation के एको सिस्टम की वज़े से बहुत बड़ा बनेगा फ्यूचर के अंदर. इसको बहुत सारे लोग बिलकुल सही तरीके से प्रेडिक्ट भी कर पा रहे हैं और इसी का रिजल्ट है कि Terra Classic के अंदर, डाउन की बाद भी कही न कहीं पर लास्ट 24 आर के अंदर जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है, वो 39% अप है. टेरा क्लासिक में, अगर आप लोग क्वाइन मार्किट के अप, क्वाइन ग्याको या वॉचर गुरू पर चेक करो, तो जितने भी परसंस है जो रेगुलर क्रिप्टो के अंदर इन्वेस्ट करते रहते हैं, और बाई दा डिप का बेनेफिट उठाते रहते हैं, दे और प्रिडिक्ट के टेरा क्लासिक जो है, वो एक बुलिश ट्रेंड की ओर है, इसका दोस्तों सबसे बड़ा रीजन है, टेरा का ओफिशल ट्विटर प्रोफाइल, जिसके उपर रेगुलर अपडेट्स आ रहे हैं, टेरा लुना फाउंडेशन के, हाला कि टेरा क्लासिक से र प्रोफाजल लेकर आ रही है, वो नए से नए प्रोफाजल दे कर लग रहा है, और ब्ल्लोक्चेन ऐसा सर्विसिज्ज जो आज की डेट में, क्रिट्टो करन सी मार्किट में सबसे फास्ट ग्रोफ कर रही है, टेरा ब्लोक्चेन की सर्विसिजज, उसको देखते हैं लग से बना है तब से सिरफ एक ट्विट है और वो ट्विट यह है कि टेरा जो लूना कॉमिनिटी है वो फ्यूचर में आप लोगों को बहुत बड़ी बनती हुई दिखाई देगी और कहीं न कहीं पर जो टेरा का ओफीशल ट्विटर हैंडल है आप वहां पर देखिए एक और न है वो भी टेरा स्टेशन के उपर अब लाइव हो चुका है इस परपोजल को अगर आप लोग पढ़ो तो कहीं न कहीं पर टेरा लूना ने जो काफी टाइम पहले से एक अमर्जंसी अलोकेशन फंड की बात की थी तो वो कहीं न कहीं पर उसका कुछ पार्ट जो है वो 880 प से ग्रो कर रहा है माई फ्रेंड कोई भी ताज्यूब की बात नहीं होगी कि आप लोगों को टेरा क्लासिक बढ़ता हुआ ना दिखे हाला कि लास्ट 24 आर के अगर अंदर आप बीटी सी के पेर में देखे तो 0.20% अप ही है इथेरियम के पेर के अंदर टेरा लूना क्लास भी आया है और इस अपडेट के अंदर कही न कहीं पर टेरा लूना क्लासिक की बहुत बड़ी हाई बताई जा रही है और दोस्तों ये हाई का सबसे बड़ा रीजन भी यही है कि टेरा लूना जो है वो लगातार अभी स्टार्ट कर रहा है अपने एको सिस्टम को मजबूत करने में और यहाँ पर तो LUNC Burn नाम का एक official Twitter profile है वहाँ पर कई न कई पर एक test net version को successfully launch करने के बाद 1.2% burning को भी include किया जा रहा है तो कई न कई पर जैसे मैं आपको अल्रेडी बता रहा हूं कि Terra Classic में burning एक बहुत बड़ा role perform करेगा तो धीरे धीरे ही सही लेकिन Terra Luna Classic की तरफ से भी आप लोगों को burning के updates देखने और सुनने में मिलने अभी शुरू हो जाएंगे अभी यह सिरफ 1-2% है 1-2% कुछ नहीं होने वाला क्योंकि आप भी जानते हैं जो circulating supply इस टाइम पर LUNC की बन चुकी है वो 6.5 trillion की है और जो की एक बहुत बड़ा amount है burn करने के लिए तो कई न कई पर अभी हम लोगों को पहले यह देखना है कि Terra Luna के अंदर एक proper burning जो हो वो burning कम से कम एक अच्छे level पर 100-200 billions में या 300 billions में जाती है तो कई न कई पर LUNC की value हमें बहुत बड़ी जादे देखने को मिल सकती है और यहां पर आप यह देखिए the developer previously noted that roughly 7.5 to 12 billion LUNC will be burnt every day अब आप इस news को कैसे सच मानेंगे कि लगबग साड़े साथ से 12 billion LUNC token को हर रोज burn किया जा रहा है मतलब 1.25% of burn is implemented on the main net मतलब जो टेरा लूना 2.0 या टेरा लूना ecosystem का जो मेंनेट सबसे बड़ा होने वाला है उसके अंदर burn को भी implement किया गया है जिसकी जो ratio है वो 1.2% निकल कर आती है तो कई नहीं पर आप यह देखिए कि मैं सिरफ expect कर रहा हूं कि टेरा लूना foundation की तरफ से burning पर बहुत ज्यादा focus किया जाएगा future में लेकिन अगर हम past की भी बात करें तो यह update आप लोगों को 17 और 18 जुलाई का दिख रहा है जिसके अंदर टेरा लूना के मेंनेट के अंदर burning को implement करने की बात भी की गई है बट कई न कई पर टेरा लूना के लिए सबसे बड़ा challenge है टेरा लूना classic का जो supply है वो 6.5 trillion की है तो इतनी बड़ी supply के अंदर एक बहुत बड़े stable coin को अगर burn करना होगा तो वो कई न कई पर एक बहुत बड़ा challenge बन जाएगा लेकिन उस challenge को भी टेरा लूना में दिखाई देने को मिलती थी लेकिन फाइनली blockchain में ऐसी services लेकर आने वाला पहला जो crypto token या आप बोले पहला जो crypto project है वो है टेरा लूना 2.2 तो LUNC के back के अंदर बहुत बड़ी चीज है my friends इसलिए मैं आपको बार बार वीडियो बना कर दे रहा हूं कि LUNC को please sold मत कीजेगा ये सच में हम सब की जिंदगी बदलने के लिए बहुत जबरदस तरीके से त्यार हो रहा है और एक fastest growing blockchain as a services ecosystem ready हो रहा है जिसके अंदर burning बहुत बड़ा role perform करेगा और वो burning जो watching this video and please do subscribe CryptoMark YouTube channel for more updates thank you so much